हेलो बच्चो चोहानी एजुकेशन चैनल में आपका श्वागत हैं बच्चो आज हम लर्निंग आउटकम्स अधारित लर्निंग गैप समागरी गड़ित एबं परियवरन अध्यन कक्छा पांच के खंडवा परियवरन आजपास कक्छा पांच 2022 के अंदर का जल सुद्धी करण प्रोजेक्ट कार को देखेंगे जिसमें देखेंगे बच्चो हम लर्निंग आउटकम्स जल सुद्धी करण तो लर्निंग आउटकम्स एबियस चार सुच है दैनिक आप सकताओं की बस्तू जैसे भोजन जल बस्त्र के उत्पादन तथा उनकी उपलगता सुरोत से घर तक पहुँचने की प्रिक्रिय का बढ़न करते हैं पाट का नाम है पाड़ों से समुंदर तक पानी कहीं जादा कहीं कम ये बस्तू इसमें जो है अउधारणा जल के सुद्धी करेंड के पढ़्चाइद घरों में पहुँचना आउधारणा का पर्चे इसके पूर बच्चों अगर आपके द्वारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाये है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइ नदी के किनारे हम लोगों का गाउं के लिए रवाना हुई सहर के भीड़भा वाली जगह का छोड़ हम शुकून के लिए गाउं जाना चाह रहे थे नदी के किनारे हम लोगों का गाउं बसा हुआ था जैसे जैसे गाउं नजदिक आ रहा था नदी भी पास आती जा रही थी गाउं पहुंचते ही थोड़ी देर के लिए हम रुके गाउं पहुचते ही नदी शाब दिखाई देती है उसका नीले रंका शाब पानी जिसमे बहुत सारी मचलियां थी जिन स्तारों पर नदी प्रदूसित नहीं होती वहाँ बहुत सी मशलियां होती है मैं अपनी मम्मी के साथ पानी में उचछल कूत करने लगी तभी मुझे प्यास लगी मैं नदी का पानी पीने लगी पापा ने मना किया जरूरी नहीं की पानी चाप होगा इसे मत पियो हम पानी उबालकर छानकर पीना चाहिए तो क्या घर में नल में जो पानी आता हुआ है क्या उबालकर और छानकर बेजा जाता है एह सुनकर पापा हसने लगे बोले नहीं बेटा पानी बड़े पैमाने पर मशीनों के द्वारा साप किया जाता है फिर पाइप लाइना उसे हमारे घर में आता है फिर भी पाइप लाइन टूड जाती है तो गंदा पानी उसमें मिल जाता है इसलिए हम जो है हम लोगों को घरों में पानी फिल्टर करके पिना चाहिए हम लोग गाउं से कजबे की तरब आगे बढ़ने लगे कजबे के पास नदी के पानी का रंग बदलने लगा मम्मी ने बताया लोग नदी में मरे हुए इंसानों की राग तेवारों के दोरान दार्मिक मूर्तियां कच्रा जानवरों को नहलाते हैं कपड़े दोते हैं इसलिए यहां का पानी मटमेला है बदू भी आती यही नदी को शाप रखना है तो हम मनुस्व को यह शब नहीं करना चाहिए आगे जाने पर हम लोगों को नदी का पानी और भी गंदा और प्रदूसित लगा पापा ने बताया आगे एक कारखाना है जहां का कच्रा और सेवेज सीधी नदी में मिलाया जाता है यदि हम नदी को प्रदूसित होने से बचाना चाहते हैं तो नदी में जाने से पहले कारखानों के कच्रों से रसाइनों को हटाने के लिए उपचार संयंत्र इस्तापित किये जाने चाहिए तभी हम नदी तलावों के पानी को प्रदूसेद उने से बचा सकते हैं हमारे मुममई में जो समुद्र है उसका पानी भी बहुत खारा है इसलिए उसके पानी को हम नहीं पी सकते तभी हमने देखा कि नल के पास जहां से पानी के लिए पानी आता है वहां लंबी लाइन लगी थी तीन चार दिन से पानी पीने के पानी का टेंकर नहीं आया था इस बार बारिज भी बहुत कम हुई इसलिए कुवे और तलाव भर नहीं पाये थे गंदा पानी पीने से उल्टी दस्त और हैजी जैसी बिमारियां फैलने लगती है हम सबको अपने घर, स्कूल के आसपास की जैगों को साप रखना चाहिए हम सभी को जागरुक होने क्या सकता है गाँ में सभी को अपने घरों की टंकिया, मटके को शाप सुत्रा रखना चाहिए हम सबको पेड़ पोदे लगाने चाहिए तब ही हम सुकी वस्वस्त रह सकते पाएंगे इस तरह ग्यान की बाते सुनते सुनते कब दादी का घर आ गया पता ही नहीं चला तो इस प्रकार इस बर्क सीट पर हमको जो हमने पढ़ा सीर सा इसके बाद इस बर्क सीट पर कार करना है बच्चों तो देखे हम बर्क सीट पर अभ्याद बर्क सीट है अभ्याद से क्रमाग एक पापा मम्मी को अकबार में छपी खबर को सुना रहे थे कि इस जल अलाके पीने के पानी वाले पाइप में गटर का पानी मिल गाया तो गंदे पानी कारण बहुत से लोग दस्त और हजी के कारण बिमार हो गए मैं तुरण सोचने लगी कि इन बिमारियों से बजने के लिए हम लोगों को क्या उपाय करना चाहिए तो इसक में जो उपाय है वो क्या करना चाहिए सबसे पहले नमबर एक में हमें पानी उबाल कर पीना चाहिए नमबर दो में हमें पानी फिल्टर करके पीना चाहिए नमबर दी में हमें पानी च्छान कर साफ सूतरा पीना चाहिए नमबर चार हम पाणी के बरतनों को साप रखना चाहिए इस प्रकार हम में उपाय करना चाहिए नदी-तलाव कुन का पानी प्रदोसित नहों हमारे द्वारा के जाने वाले कारे की जानकारी निमने प्रदोसित बिन्दों के एधार पर दीजिए तो हम बच्चों देखेंगे इसमें क्या-क्या बिंदू है नम्मर ए में हैं कपड़ा दोना तो हमें नदी तलाओ के किनारी कपड़े नहीं दोना चाहिए नम्मर भी हम जानवारों को नहलाना जानवारों को नदी या तलाओ में नहीं नहलाना चाहिए उद्योगिक शेत्रों का कच्रा का निप्टान तो उपचार सहींत रित्तापित करना चाहिए मृत्य सरीर को राख डालना हमें मृत्य सरीर की राख नदी में नहीं बहाना चाहिए आपके घर में और इसकुल में पीने का पानी कैसे साप होता है तो हमारे घर और इसकुल में पीने का पानी फिल्टर द्वारा शाप होता है इस प्रकार से बच्चों हम इसमें हल कर देंगे अब ब्याद नमबर दो में देखेंगे हम चीतर में दिये गए पानी के सुरोतों के नाम लिखिए यहाँ पर कुमा देखी आप कुमा बना हुआ है यह बादल है बादल दिखाई दे रहा है यहाँ टंकी है इसमें पानी के सुरोत है यह यहाँ नदी दिख रही है आपके बच्चों और यहाँ तलाव और यहाँ नल इस प्रकार पानी के सुरोत है को हम लिख देंगे अब अभ्यास तीन में देखेंगे बच्चों आपके घर में यदि कभी गंदा मतमेला पानी आ जाये तो आप उस पानी को पीने यूग बनाने के लिए जिन पदारते को उपयोग करिंगोंने चेत्रे में लिखे तो बच्चों हमको जब गंदा पानी आ जायेगा तो हम उसका साफ सुत्र कैसे करेंगे तो देखिए उसमें कंकर बजरी रेत कोईला कलोरीन पत्थर और चूना यहां एक मंड की है और उसकी नीचे उसको कैसे सुद्ध पानी किया जा रहा है कंकर बजरी रेत कोईला कलोरीन और इन सब की साहता से चुना इन सब की साहता से यह सुद्ध जल जो है यहां पर प्राप्त हो जाता है तो इन में सब मिला करके और फिर पानी अपने आप जो है यहां पर छहन जाता है यह सारी चीजें इसमें मिलाए जाती है तब पानी सुद्ध और शाप सुत्रा होता है त इसके बाद अभ्यात शार में देखेंगे आप दिनवर में पानी के जो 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 उपयोग करते हैं उनकी सही जोड़ी मिलाईए तो देखें बच्चो इसमें दिया हुआ है जो जो हम पानी इंका उपयोग दिनवर में करते हैं नहाने का उपयोग करते हैं बरतन और कपड़े थो दोने का उप्यों करते हैं। प्यास होने के लिए पानी पीते हैं। तूस यहाँ पर खाना बनाने के लिए जो उपयोग हो रहा है यहाँ पर तो इस पर निसान लग जाएगा सिचाई करने के लिए देखिए आप सिचाई में भी उपयोग हो रहा है और जिस सिचाई देखिए आप बरतनुक साप करने के लिए यहाँ पर सब जो है अलग-अलग लिखे से पांच यह जल संदक्षंट का चेत्र है इस चेत्र पर जीवन अनिख भर के लिए उसका चेत्र बना हुआ है इसका चेत्र के स्टॉगन आपके जो भी चीवन धूरा दिखाय है उसले सिवाहँ पर पांच वात्रा लिखना अब चेत्रे को ध्यान से देखेंगे, यहां पर एक मकान मना भूब बादल किस प्रकार कर से बादल का चेत्र है, पानी गिर रहा है, इस तारी क्रिया इस पर हो रही है बादल की गराड भी दिखाई दे रही है, चमक के साथ भी बादल दिखाई दे रही है, तो इसमें हम लिख देंगे बच्चों देखिए, नमबर एक इस शित्र में हमें एक घर दिखाई दे रहा है, देखिए आप घर के से, ये घर दिखाई दे रहा है, बादल भी दिखाई दे रहा है वर्सात हो रही ये भी दिखाई दे रहा है नमर चार हम बिजली की चमक हो रही ये भी दिखाई दे रहा है बादलों की गरत चमक दिखाई दे रही है पानी की बुंदर बहुत सुंदर दिखाई दे रही है इस शित्र में सारी चीजें जो हमने लिखा है इसमें सा अभ्यास को हम हल कर लेंगे इसके बाद देखें कि तालिका नंबर दो तो तालिका में दिये गए बिंदों के अनुशार उपयोग किये गए पानी की मात्रा लिखें हैं हम देखें कि दिनों के नाम पीने में कितना उपयोग किया गया नाने में कितना उपयोग किया गया पान लीटर मंगलवार को पीने के लिए 5 लीटर नहाने के लिए 20 लीटर और कपड़ दोने के लिए 40 लीटर बदवार को देखेंगे तो 4 लीटर पीने के लिए नहाने के लिए 15 लीटर और कपड़ दोने के लिए 60 लीटर गुरुवार को देखेंगे 30 पीने के लिए 30 लीटर नहा करने के लिए 20 लीटर कपर दोने के लिए 40 लीटर से निवार को देखेंगे तो पिने के लिए 5 लीटर नाने के लिए 25 लीटर और कपर दोने के लिए 50 लीटर इस प्रकार से पानी का पूरी सप्ताय भर में उपयोग गया तो आप भी ऐसे तालीक बना करके अपना विवरन ले शागर कुवाँ, झील शब इसमें लिखा हुआ है और इस बर्ग पहली में हमको जो लिखा है जैसे नदी, शागर, खुवाँ, झील, बारिष, जरना, नाला, सोता, तलाओ ये सारी चीज में इसमें जो है बर्ग पहली में धूण करके यहां पर लिख दिया है उसमें गोला निसान लगा दिया है इसके बाद देखेंगे हम दूसरा नमबर पर जल पर कोई पहली बनाई है जो अपने साथियों से पूछे जैसे यहाँ पर पहली बनी है पानी से निकला पेड़ एक पात नहीं पर डाल अनेक इस पेड़ की थंडी छाया बैट की नीचे उसको बत पाया बताओ क्या तो फवारा है यह पानी में निकलके पेड़ एक पात नदी पर डाल अनेक इस पेड़ की थंडी छाया बैट की नीचे उसको पाया बताओ है क्या तो फवारा है तो इस परकार यह जो जल सुद्धी करण के अंतरगत हमने इसे लाउट आउटकम, लार्निंग आउटकम के अधारित है, इसे EBS 400 की विशेबस्तु अधार्णा और पार्ट को हमने देखा, तो आसा है बच्चों, आपको यह है, वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो मने रहने के लिए धन्यवाद है.